हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यकीन है कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं बनिया आज आप सभी के बीच लेके आया हूँ bikaji की कुछ कुछ, जो कि 400 ग्राम की पैक में आती है और जिसकी एमआरपी एक सौ बीस रुपये है और ये जनरली सौ रुपये बिकती है। आज हम इसी कुछ कुछ को अनबॉक्स करेंगे और जानेंगे इसकी wholesale price और रिटेल में होने वाली मार्जिन के बारे में। तो दोस्तों, bikaji एक बहुत ही पॉपुलर कंपनी बन चुकी है आए दिन हमारे बिहार में, खासकर कि मधुबनी ज़िला में, जहाँ का मैं निवासी हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है दोस्तों bikaji. हो सकता है आपके इधर हल्दीराम या फिर और भी कई कंपनियाँ हैं स्नैक्स आइटम में, वो फेमस हो, लेकिन bikaji की बात ही कुछ अलग है। यहाँ की मार्केट बन चुकी है दोस्तों, डोमिनेंस है यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को शुरू करें, अनबॉक्स करें हमारा bikaji जो कि 400 ग्राम के पैक में आती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये रही आपकी bikaji kuch kuch जो कि 400 ग्राम के पैक में है। ये पूरी पेटी आपको 16 किलो के वज़न में आती है दोस्तों। ये 400 ग्राम वाली पैक है। इसका ग्रॉस वेट 17 किलो 620 ग्राम है। इसमें टोटल 40 पीसेस होते हैं 400 ग्राम वाली कुछ कुछ की। इधर देख लीजिए दोस्तों, Bikaji manufactured by Bikaji food international limited. ये आपका राजस्थान, बीकानेर राजस्थान इंडिया में प्रोडक्शन होता है इसका, यानी कि इसी यहीं की कंपनी है ये। बीकानेर में वैसे स्नैक्स का बहुत ही प्रचलन है, खासकर bhujia पापड़ जितने भी स्नैक्स होते हैं। तो चलिए दोस्तों, मुद्दे की बात कर ली जाए, इसको अनबॉक्स करते हैं पहले। तो चलिए यहाँ से अनबॉक्स करें इसको, रैपर हटा के। देखिए दोस्तों, नीला कलर का पैक आता है कुछ कुछ का, आप आप भी वाकिफ़ होंगे इससे। Bikaji ऑल इन वन कुछ कुछ, Amit ji loves Bikaji, brand ambassador हैं ये अमिताभ बच्चन। देखिए दोस्तों, 400 ग्राम की पैक है, 25 नंबर की मैन्युफैक्चरिंग, 25 नवंबर नवंबर को ये बनी हुई है और चौबीस मई तक चलेगी। एक सौ बीस रुपये एम आर पी है दोस्तों, तीस पैसा प्रति ग्राम का प्राइस पड़ जाता है एम आर पी के हिसाब से। तो बात कर ली जाए ये चालीस पीस की कार्टन की प्राइस के बारे में, तो इसका कार्टन प्राइस है दोस्तों पैंतीस सौ साठ रुपये, यानी कि आपको नवासी रुपये, यानी कि एट्टी नाइन रुपीज़ आपको ख़रीद पड़ती है। और इसको हम सौ रुपये आराम से बेच सकते हैं। देखिए, सौ रुपये आराम से बिकता है। कुछ दुकानदार तो इसे एक सौ दस, यहाँ तक कि ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाके में ये एम आर पी पे भी बिकती है। इसमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं।
बात होती है दोस्तों पॉपुलैरिटी की या फिर कस्टमर बेस की। हमारे इधर कुछ कुछ का बहुत ही ज़्यादा प्रचलन है बीकाजी के कुछ कुछ का। हो सकता है आपके यहाँ हल्दीराम का कुछ कुछ आता हो होगा, उस उसका प्रचलन हो। उसी हिसाब से कस्टमर बेस होता है, मार्केट के अनुसार चीज़ें बिकती हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और जुड़े रहें बनिया के साथ, क्योंकि बनिया है तो बढ़िया है। Thank you दोस्तों।